kartik snan की कहानी। एक बूढ़ा बाबा था, उसके सात बहुएं थी। वह अपनी बहुओं से कहने लगा, मेरा कार्तिक नहाने का मन है, क्या तुम निभा दोगी? छह बहुओं ने मना कर दिया। तब सातवीं बहू बोली, पिताजी मैं निभा दूंगी, आप यहाँ आकर कार्तिक नहा लेना। अब बूढ़ा हर रोज सुबह उठकर नदी पर जाकर नहाता और धोती उसके आंगन में सुखा देता। जैसे जैसे धोती से पानी गिरता, वैसे वैसे आंगन में हीरे मोती गिरते। यह देखकर छह बहुएं कहने लगी, पिताजी आप हमारे यहाँ नहा लेना। तब बूढ़ा कहने लगा, ठीक है, मुझे तो नहाना है, मैं तुम्हारे यहाँ नहा लूँगा। अगली सुबह बूढ़े बाबा ने नहा धोकर धो, अपनी धोती उनके आंगन में सुखा दी। वहाँ हीरे मोती नहीं गिरे। तब सारी बहुएं कहने लगी, उसके यहाँ तो हीरे मोती गिरते हैं, हमारे यहाँ कीचड़ टपक रहा है, हमारे यहाँ तुम पाप से नहाते हो, उसी के यहाँ जाकर नहा लो। अब बूढ़ा बाबा फिर से सातवीं बहू के यहाँ नहाने लग गया। रोज सुबह धोती सुखाता तो हीरे मोती गिरते। इस तरह से कार्तिक का महीना समाप्त होने को हुआ। अब उसे चिंता होने लगी। तब बहू ने पूछा, पिताजी आपको किस बात की चिंता हो रही है? तब बूढ़े बाबा ने कहा, मेरा कार्तिक का महीना समाप्त होने को आया है और मेरा मन है कि मैं एक दिन सब परिवार वालों को खाने पर बुलाऊं। तब बहू कहने लगी, इसमें चिंता की क्या बात है, आप सब परिवार वालों को खाने का न्योता दे आओ। अब बूढ़ा बाबा न्योता देने गया तो छह बहुओं ने कहा कि जब तक वह घर पर रहेगी हम खाने पर नहीं आएंगे। बूढ़ा बाबा आकर चिंता में बैठ गया। तब फिर बहू ने पूछा, पिताजी अब आपको किस बात की चिंता है? तब बूढ़े बाबा ने कहा, बहू उन्होंने कहा है जब तक तुम घर में रहोगी वह खाने पर नहीं आएंगी। तब बहू बोली, इसमें चिंता की कोई बात नहीं पिताजी, मैं चार रोटी लेकर खेत पर चली जाऊंगी, आप न्योता दे आओ। अब वे सारी बहुएं आई, उन्होंने कुछ खाना खाया और बचे हुए खाने में मिट्टी कंकड़ डाल गई। उन्होंने सोचा जब वह आएगी तो परेशान होगी। यहाँ बड़ी बहू खेत में कह रही थी, राम जी की चिड़िया, राम जी का खेत, चुगलो चिड़िया भर भर पेट। मेरे ससुर ने घर में जगह दी है, मैंने खेत में। इस तरह वह चिड़िया को बाजरी डालकर घर आ गई। वहां आकर देखा तो बूढ़ा बाबा उदास बैठा है। वह पूछने लगी, पिताजी क्या हुआ, आप उदास क्यों बैठे हो? तब वह कहने लगा, बेटी तुम्हारी देवरानी जेठानी आई थी, उन्होंने खूब खाया पिया, बचे में मिट्टी कंकड़ डाल गई, तुम्हारे लिए तो कुछ भी नहीं बचा। तब वह कहने लगी, कोई बात नहीं पिताजी, मेरा क्या है, मैं तो चार रोटी फिर बनाकर खा लूँगी, बाकी काम तो ठीक से निमट गया। वह बोला, हाँ बाकी सब तो बहुत अच्छे से निमट गया, कुछ कम नहीं पड़ा। बहू अंदर गई तो जाकर देखती है, जिस खाने में मिट्टी कंकड़ डाल गई थी उसमें हीरे मोती बिखरे पड़े हैं। घर महल हो गया है, सारा घर धन दौलत से भर गया है, अन्न के भंडार लग गए हैं। तब उसने ससुर से कहा, पिताजी आप तो कह रहे थे कि तुम्हारे लिए कुछ नहीं है, मेरा तो घर हीरे मोतियों से भर गया। जहाँ देखूं वहाँ धन दौलत की वर्षा हो रही है, अन्न धन के भंडार लगे हुए हैं, मेरा तो घर महल बन गया। तब बूढ़े बाबा ने कहा, बेटी तुमने कार्तिक सत से निभाया और उन्होंने पाप से। कार्तिक देवता तुम पर प्रसन्न हुए, सो उनकी कृपा से तुम्हारा घर धन से भर गया है। जैसे कार्तिक देवता बहू पर प्रसन्न हुए वैसे सब पर प्रसन्न हो। बोलिए कार्तिक देवता की।